तो दोस्तो आप जितने भी सारे लोग 2024 में नए CSE Centers के लिए apply करेंगे तो उसके लिए CSE की तरफ से एक नया portal launch कर दिया है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है ना अब जैसे आप इस वाले portal पर आते हैं and get started वाले button पर click करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर इस तरह wise आपको police verification report यहाँ पर complete करवाना होगा ठीक है ना police verification report कैसे बनाना है इस पर हमारे चैनल पर एक detail video है वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो इस video के end में आपको मिल जाएगा जिसमें कि आप online तरीके से घर बेठे अपना police verification बना सकते हैं अब दोस्तो important जो certificate है वो यहाँ पर आपसे मैंगा जाएगा IIBF का certificate या BC certificate ठीक है ना तो जिन लोगों के पास में टेक registration certificate नहीं है या IIBF का certificate नहीं है तो IIBF के लिए आपको जो एक video हमारे चैनल पर मिल जाएगा आज किस video हम बात करने वाले हैं टेक certificate के बारे में टेक certificate आप जो है कैसे बना सकते हैं ठीक है हैं या तो आप गूगल में search कर सकते हैं ठीक है तो जैसी अब search करेंगे आपके सामने पहला ही website आ जाएगा तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है दोनों condition में आपको जो इस वाले page पर redirect कर दिया जाएगा तो यहाँ पर आपके सामने अगर दो option आते हैं तो आपको registered वाले button पर पहले click करना है उसके बाद यहाँ पर आपके सामने new user का एक farm आ जाएगा इस वाले farm को आपको जो फिल अप करना है तो feel कैसे करना है जैसे कि आप यहाँ पर एक notification चलता हूँ आभी देख रहे हैं कि जो भी आप यहाँ पर farm में जानकारी भरेंगे वो आपके पास में जो भी government ID है उसके अनुसार भरेंगे क्योंकि अगर आपका यहाँ पर एक बार पंजियन कर दिया जाएगा तो फिर उसको जो है बाद में किसी भी तरह से बदला नहीं जाएगा मतलब मान लीजी अगर आप यहाँ पर अपने नाम में कोई mistake कर देते हैं मोबाइल नमर में क पर इंटर कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको जो कंगनें पर आपको अपना complete address इंटर बोकर देना है जो भी आपके document पर है उसकेक अिहाँ पर आपको एस्टुढक एक photo upload करना है जो इसका size जो है 50KB के असपास होना चाहिए 50KB से कम होना चाहिए 50KB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और JPG format में आपका photo यहाँ पर upload करना है उसके बाद आपको जो इस वाले किपचा को यहाँ पर feel करना है and submit वाले button पर click कर देना है तो जैसी आप यहाँ submit वाले button पर click कर देते हैं तो आपको redirect कर दिया जाएगा payment section में जहां से कि आपको 1419 रुपे का payment करना होगा आप किसी भी माध्यम से phone पे, Google पे के माध्यम से अपना payment कर सकते हैं जैसी आप payment कर देते हैं तो आपको जो है payment करने के 10 से 15 मिनट के बाद आपका जो भी email ID आपने यहाँ पर provide किया है न उस पर आपको एक mail भेजा जाएगा जिसमें कि आपको एक user ID भेजा जाएगा और एक password भेजा जाएगा ठीक है न और एक link भी आपको भेजा जाएगा direct link जिससे कि आप directly redirect कर दिये जाओगे user login वाले page ठीक है न अब दोस्तो अगर आपको username और password मिल गया है तो फिर आपको क्या करना है अब आपको जो है इससी वाले page पर आजाना है दो बारा से ठीक है न यहाँ पर आपको आपको username लिखा हुआ दिखाए देगा यहाँ पर आपका नाम यहाँ पर आपका create on कब आपने payment किया वो date आपको दिखाए देगी language आपको यहाँ पर दिखाए देगा इससे आपको जो है आपको take registration में जितने भी सारे आपसे question पूछे जाएंगे उन सभी के answer आपको यहाँ पर मिल जाएंगे तो इन सावरी चीजों को आप पढ़ सकते हैं इसी में से आपसे सारे question answer आपसे पूछे जाएंगे ठीके ना जब आप यहाँ पर study अपनी complete कर लेते है तो आपको जो है यहाँ पर exam देना होगा यहाँ पर जब आप सारे assignment complete कर लेते हैं तो फिर आपको start exam वाले button पे click कर देना है और आपको जो हर एक assignment से 10-10 question पूछे जाएंगे total आपसे यहाँ पर 7 question पूछे जाएंगे 10 assignment से ठीके ना तो आपको यहाँ पर उनके जो है सही answer ट प्लिट कर लिए hàng आपको यहाँ पर बताया जाएगा और यहाँ पर आपका certificate ही वह certificate आपको मिल जाएगा आपको यहाँ पर कर देना है click, इस certificate पर click करने के पद आपका certificate इस तरह काम आने वाला है। अब दोस्तो बात करते हैं कि अगर आपने यहाँ से entity number ले लिया है तो फि यहाँ पर बात के वल टेक पर ही खतम नहीं होती है अभी आपको जो है IIBF का certificate भी यहाँ पर इंटर करना होगा अब IIBF का certificate आपको कैसे बनाना है इसके लिए end screen में आपको एक वीडियो मिल जाएगा जिसके मात्यम से IIBF की certificate का पूरा प्रोसेस आप लोगों को मिल जाएगा तो उस certificate को भी आप जो है online तरीके से बना सकते हैं उम्मीद करता हूँ कि आज क्या वीडियो आप सभी के लिए काफी जाता information रहा होगा जो कि take certificate बनाना चाहते हैं तो अगर आपको certificate को generate करने में किसी भी तरगा आपको जो अच्छे से समझ में आ गई होगी फिर भी आपके मन में कोई doubt है तो आप मुझे comment section में जरू से पूछिए मैं मलता हूँ option next video में किसी नई information साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए